हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं खेमेंद्र शर्मा नए वीडियो लेक्चर के माध्यम से नए टॉपिक के साथ उपस्थित हूँ। छात्रों, आज हमारा टॉपिक है IGNOU, Indira Gandhi National Open University, Indira Gandhi राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय। छात्रों, इसके बारे में लगभग सभी जो लोग सभी लोग जानते होंगे, इग्नू का नाम तो सुना ही होगा। हो सकता है इग्नू से संबंधित किसी न किसी ने कोई ना कोई कोर्स अवश्य किया होगा। हम इसके बारे में अध्ययन करते हैं आज। इंट्रोडक्शन, सामान्यतः मतलब इसकी स्थापना कब हुई, क्यों हुई, किस कारण हुई, किसने की, ठीक है। छात्रों, इसकी जो स्थापना की अगर हम बात करें वो 1985 में, उन्नीस सौ पचासी में, सितंबर उन्नीस सौ पचासी में भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी के द्वारा इसको स्थापित किया गया। ठीक है छात्रों, भारतीय संसदीय अधिनियम के अंतर्गत सितंबर उन्नीस सौ पचासी में इग्नू को स्थापित किया गया। आपको जानकारी होगी शायद उस समय कब की बात है, उन्नीस सौ पचासी के आसपास स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं थी हायर एजुकेशन की। बहुत बहुत स्थान, कई दुर्गम स्थान ऐसे थे जहाँ पर हायर एजुकेशन विद्यालय महाविद्यालय नहीं थे, डिग्री कॉलेज नहीं थे। ठीक है, तो बहुत से लोग जो है हायर एजुकेशन नहीं कर पाते थे, हाई स्कूल इंटर किया, घर पर बैठ गए। तो उसको ध्यान में रखते हुए कि दुर्गम स्थानों पर जहाँ पर उचित व्यवस्था नहीं है हायर एजुकेशन की, ठीक है, या जो लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं या कहीं कार्यरत हैं, सेवाकालीन हैं, वो कोई कार्य, कोई अपनी एजुकेशन बढ़ाना चाहते हैं तो उनके लिए क्या रास्ता अपनाया जाए। तो ये सब सोचते हुए राजीव गांधी जी ने, प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने इसको, ये भारतीय संसदीय अधिनियम के अंतर्गत अप्रूवल दिया, यानी अनुमोदित किया, ठीक है, एवं इसको स्थापित किया। इसका जो मुख्य कार्यालय है, मतलब मुख्यालय है, वो नई दिल्ली में है। ठीक है छात्रों, इस विश्वविद्यालय का मुख्य उद्देश्य क्या था? दूरस्थ शिक्षा एवं प्रशिक्षण का विकास करना। दुनिया के दुनिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है ये, दुनिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है ये। भारत में मुक्त एवं दूरवर्ती अध्ययन का राष्ट्रीय संसाधन केंद्र है तथा दुनिया में दूरवर्ती शिक्षा का नायक है, एक तरीके से आप देखा जाए। दूसरा, आपने ये नाम सुना होगा Commonwealth of learning, Commonwealth of learning अंतर सरकारी संगठन जिसका मुख्यालय है कनाडा में, मेट्रो वैंकूवर, ब्रिटिश कोलंबिया। इसकी स्थापना हुई थी 1988 में। इसने दूर दूरस्थ शिक्षा में सर्वोत्तम केंद्र का सम्मान दिया है किसको? IGNOU को। ठीक है छात्रों, हम इसके बारे में बात कर लेते हैं इसका सामान्य परिचय। इसका जो कुलाधिपति होता है वो भारत का राष्ट्रपति होता है। ठीक है, यानी कि वर्तमान में इसका कुल कुलपति है वो कौन है? रामनाथ कोविंद, यानी भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो। जैसे अगर ये चेंज होंगे, जो राष्ट्रपति होगा वो इसका कुल कुलपति होगा। आ, आज के वर्तमान समय में जो पंजीकृत यानी जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं वो लगभग फोर मिलियन से अधिक हैं, फोर से फाइव मिलियन के के लगभग हैं। ठीक है, इसका जो मुख्यालय है वो दिल्ली में है। क्षेत्रीय केंद्र लगभग इसके जो रीजनल ऑफिस हैं सिक्सटी सेवन है। इसके जो रीजनल ऑफिस हैं वो इंडिया में भी हैं और अदर कंट्री में भी हैं। इसकी व्यवस्था में कार्यरत मान्यता प्राप्त परिषद होती है। विश्वविद्यालय के कुलपति, प्रबंध समिति, योजना परिषद, विद्या परिषद एवं वित्त समिति व्यवस्था संबंधित कार्य करते हैं। इनके अलावा अन्य अधिकारी और कर्मचारी व्यवस्था को सुचारू रूप से संचालित करते हैं। ठीक है, संचालित करने में या मुख्य भूमिका का निर्वहन करते हैं। इसमें जो कुल सचिव होता है, रजिस्ट्रार, वो वित्तीय अधिकारी एवं अन्य कर्मचारी इसको पूर्ण करने में सहायता करते हैं। अब इसके हम बात करते हैं उद्देश्य। बाकी तो IGNOU के बारे में बहुत सारी जानकारी आपको पता ही होगा, यानी ओपन ओपन लर्निंग, मुक्त शिक्षा या डिस्टेंस एजुकेशन इसके अंतर्गत दी जाती, प्रदान की जाती है। आप गवर्नमेंट जॉब में हैं या आप रेगुलर कोई कोर्स कर रहे हैं, उसके साथ में इसके अंतर्गत अपना डिग्री प्राप्त कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं। ठीक है, इसके उद्देश्य की अगर हम बात करें तो इसके उद्देश्य क्या है? IGNOU के जो उद्देश्य हैं वो शिक्षा प्रदान करने हेतु पत्राचार यानी कॉरेस्पॉन्डेंस, संचार के साधन, टेक्नोलॉजी, मुद्रित पाठ्यक्रम, मुद्रित मतलब पुस्तक वगैरह, बुक्स वगैरह आदि की सुविधा प्रदान करना, दूरस्थ शिक्षा पद्धति के माध्यम से उच्चतर शिक्षा की सुलभता एवं समानता में वृद्धि करना यानी हायर एजुकेशन को सुलभ बनाना, विभिन्न कुशलताओं एवं जानकारी में वृद्धि करने के लिए विविध कार्यक्रमों, प्रोग्राम्स का आयोजन करना, छात्रों को शिक्षकों द्वारा मार्गदर्शन के अतिरिक्त विभिन्न संपर्क कार्यक्रमों का आयोजन करना, सुविधा से वंचित लोगों को उचित शिक्षा का अवसर प्रदान करना, मतलब जहाँ पर कोई सुविधा नहीं है, कोई कॉलेज नहीं है, तो वो स्टडी यहाँ से कर सकता है। ठीक है, बड़ी संख्या में लोगों को उच्चतर शिक्षा प्रदान करना, संपूर्ण देश में अनेक अध्ययन केंद्रों के माध्यम से उच्च शिक्षा की सुविधा संपर्क कार्यक्रमों के आय, आयोजन का आयोजन द्वारा प्रदान करना। ठीक है, ये उसके उद्देश्य हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें करते हैं इसके फंक्शंस की, IGNOU के कार्य। तो कार्य की हम बात करते हैं, इसको भी हम डिवाइड कर सकते हैं। इसका स्ट्रक्चर जैसे एजुकेशनल या एकेडमिक फंक्शंस, शैक्षिक कार्य, प्रशासनिक कार्य और वित्तीय कार्य। ठीक है, एकेडमिक जो फंक्शंस की बात करते हैं, शैक्षिक कार्य, तो शैक्षिक कार्य क्या होते हैं? नॉर्मली आप जानते होंगे शैक्षिक कार्य यानी शिक्षा से संबंधित जो कार्य है, ठीक है, वो कार्य इसके कार्य हैं। जैसे आप कह सकते हो अध्ययन केंद्रों की स्थापना करना यानी स्टडी सेंटर, या कार्यक्रम संबंधी कार्यक्रम अध्ययन केंद्र, विशेष अध्ययन केंद्र एवं व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्रों की स्थापना करना, ये इसका मुख्य कार्य है। उस आप कह सकते हैं। दूसरा, शैक्षिक कार्य संबंधित कोऑर्डिनेटर यानी जो स्टडी सेंटर है वहाँ पर कोऑर्डिनेटर का चयन करना, या कार्यक्रम इंचार्ज की नियुक्ति करना, या नवीनीकरण करना। इसके अंतर्गत आप कह सकते हैं काउंसल की काउंसलर की नियुक्ति एवं नवीनीकरण, सलाहकार, शोध प्रबंध यानी रिसर्च मैनेजमेंट, निर्देशक आदि की नियुक्ति क्षेत्रीय केंद्रों पर अथवा संस्थाओं में करना। इसके जो रीजनल ऑफिस हैं, आपने देखा होगा ना, मैक्सिमम कॉलेजों में जो संस्थान है वहाँ पर सेंटर रहते हैं। सिर्फ इसका ऐसा नहीं है जैसे कॉलेज है वहाँ पे सेंटर हो, लेकिन कहीं ना कहीं संस्थान में ही या संस्था में, यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में, गवर्नमेंट कॉलेज में इसका स्टडी सेंटर होता है। नेक्स्ट, इसका शैक्षिक सम शैक्षिक कार्य संबंधित कह सकते हैं इसका कार्य है नेटवर्क के माध्यम से शैक्षिक कार्यक्रम का संचालन करना। कार्यक्रम, ये कार्यक्रम क्षेत्रीय अध्ययन केंद्रों के नेटवर्क द्वारा संचालन करना, आमने सामने अधिगम के द्वारा व्यावसायिक प्रशिक्षण कार्यक्रम, जागरूकता एवं विस्तार कार्यक्रम को आयोजन करना। तो आप समझ रहे होंगे इसकी जो क्लासेस चलती हैं, आमने फेस टू फेस की हम बात कर रहे हैं तो फेस टू फेस क्लासेस चलती हैं संडे या सैटरडे इसकी क्लास चलती हैं स्टडी सेंटर सेंटर्स पर। तो वहाँ पर टीचर्स प्रोवाइड कराना इसका कार्य है। शैक्षिक केंद्रों एवं संस्थाओं में अध्ययन केंद्रों को शैक्षिक सपोर्ट करना, शैक्षिक सम्मेलन विचार गोष्ठी यानी सेमिनार, कॉन्फ्रेंस का आयोजन करना एवं स्वयं अधिगम सामग्री का अनुवाद क्षेत्रीय भाषा में करना। ठीक है छात्रों, क्षेत्रीय भाषा मतलब समझ रहे समझ रहे होंगे, जिस स्टेट में जैसी भाषा बोली जाती है उस भाषा में उसको कन्वर्ट करके सहायता प्रदान करना। नेक्स्ट है प्रशासनिक कार्य। प्रशासनिक कार्य संबंधित आप सम, समझ रहे होंगे, प्रशासन के बारे में बहुत पढ़ा है आप लोगों ने, एडमिनिस्ट्रेशन। तो क्षेत्रीय केंद्रों पर स्थायी इमारतों का भवन का निर्माण करना, बिल्डिंग का निर्माण करना, अध्ययन केंद्रों संस्थाओं को प्रशासनिक सहायता प्रदान करना, ज्ञानवाणी एफएम रेडियो स्टेशन का रखरखाव करना, क्षेत्र में नेटवर्क की स्थापना करना, केंद्रों एवं संस्थाओं के द्वारा प्रस्तावित प्रक्रिया के अंतर्गत प्रशिक्षण कार्यक्रम, कार्यशाला यानी कॉन्फ्रेंस, सेमिनार, इस तरीके से बहुत सारी सपोर्ट करना, लर्नर सपोर्ट करना। ठीक है, ये प्रशासनिक कार्य है। जैसे कोऑर्डिनेटर है, मतलब कोऑर्डिनेटर बना दिया वहाँ के टीचर्स को, सबको जिम्मेदारी दे दी अलग अलग, तो प्रशासनिक कार्य है। नेक्स्ट है वित्तीय कार्य, फाइनेंशियल फाइनेंशियल यानी वित्तीय कार्य से संबंधित आप समझ रहे होंगे, फाइनेंस से संबंधित। क्षेत्रीय केंद्रों और संस्थाओं के बजट बनाना, वार्षिक बजट बनाना, मंथली बजट बनाना, केंद्रों एवं संस्थाओं को अनुदान देना, ग्रांट देना, अमाउंट जो टीचर है उनको सैलरी देना, मूल्यांकन संबंधित कॉपी चेक होती है उनको पैसे देना, सही है, सैलरी वगैरह जो भी है, फाइनेंस से संबंधित जितना भी वर्क है वो सब इसके अंतर्गत आ जाता है। क्षेत्रीय अध्ययन केंद्रों एवं संस्थाओं के प्रति महाव्यय का विवरण तैयार करना, उसे मॉनिटरिंग करना, क्षेत्रीय भाषा में अनुवाद कार्य के लिए वित्तीय व्यवस्था करना, ठीक है, ये इसको हो गए कार्य। इसके अंतर्गत कई सारे विभाग हैं जो प्रशासनिक कह सकते हैं आप, प्रशासनिक डिपार्टमेंट, ठीक है, वो कौन कौन से हैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। नंबर वन, एक है आपका शैक्षिक एवं, लगभग ग्यारह से बारह विभाग हैं, डिपार्टमेंट है। शैक्षिक एवं समन्वय विभाग, एकेडमिक एंड कोऑर्डिनेशन। इसके जो मुख्य अधिकारी हैं वो प्रोफेसर देवल सिंद्राय। नेक्स्ट नेक्स्ट है प्रशासनिक विभाग, एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, इसके हेड हैं सुधीर बुदाकोटी, सुधीर बुदाकोटी। नेक्स्ट है निर्माण एवं रखरखाव, construction and management, doctor B S नहीं इसके हैं sorry Sudhir Reddy. Next computer विभाग, इसके doctor B S P Srivastava. Next अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल डिपार्टमेंट, इसके जो हेड हैं डॉक्टर सलीमा नंदा। ये आप देख रहे हैं ना इंटरनेशनल विभाग, इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय विभाग, अंतर्राष्ट्रीय विभाग है क्योंकि हमारे जो IGNOU है इसके स्टडी सेंटर रीजनल ऑफिस विदेशों में भी हैं। ठीक है, जो इससे जुड़े हुए स्टूडेंट्स हैं वो इंडिया के अलावा अदर अदर कंट्री के भी स्टूडेंट्स हैं बहुत सारे। नेक्स्ट है पुस्तकालय। पुस्तकालय के जो मुख्य अध्यक्ष अध्यक्ष हैं वो सुश्री विद्या सोनल। नेक्स्ट है वित्त एवं लेखा विभाग, फाइनेंस एवं अकाउंट वगैरह जो सब देखते हैं उसका, उसके जो हेड हैं वो doctor Jaideep Sharma. Next next ये देखिए, नेक्स्ट है सामग्री उत्पादन एवं वितरण, इसके जो हेड है प्रोफेसर प्रदीप साहनी। नेक्स्ट है प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, योजना एवं विकास विभाग, इसके professor T U Fulzele. Next क्षेत्रीय सेवा विभाग, रीजनल सर्विस डिपार्टमेंट है, मतलब रीजनल ऑफिस से संबंधित जो सारे वर्क देखते हैं वो doctor B Venugopal Reddy. Next है स्टूडेंट एवोल्यूशन डिपार्टमेंट, छात्र मूल्यांकन डिपार्टमेंट विभाग, तो इसके जो हेड हैं डॉक्टर श्रीकांत महापात्रा। नेक्स्ट छात्र पंजीकरण विभाग, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट, ये हैं इनके हेड एस के सम एस के शर्मा। यानी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कैसे होगा, सब पूरी जिम्मेदारी इनकी होती है। मूल्यांकन संबंधित जो भी जिम्मेदारी होती है वो सब डॉक्टर श्रीकांत महापात्रा की होती है। नेक्स्ट है ये हो गया डिपार्टमेंट मूल्यांकन पद्धति। मूल्यांकन पद्धति इसकी कैसी है, इसके बारे में सबको शायद नॉलेज होगी। मूल्यांकन जो पद्धति है इसकी एवोल्यूशन मेथड्स, वो द्विस्तर प्रणाली है, द्विस्तरीय, यानी कि इस वर्ष में दो बार मूल्यांकन किया जाता है, दो बार परीक्षा होती है, दो बार एडमिशन होते हैं। ठीक है, वर्ष में दो बार, दिसंबर और जून में। इसका जो आपको बात कर, बात कर सकते हैं इसके अंतर्गत जो मूल्यांकन पद्धति के अंतर्गत अध्यापक जांच, यानी अध्यापकों द्वारा मूल्यांकन किया जाता है, कंप्यूटर द्वारा सत्रीय कार्यों या प्रयोगात्मक प्रैक्टिकल सत्रीय कार्य मतलब असाइनमेंट्स, असाइनमेंट बनते हैं इसमें, प्रैक्टिकल परियोजना कार्य द्वारा सतत मूल्यांकन, ये सब। नेक्स्ट है सत्रांत परीक्षा, यानी आमतौर पर वर्ष में दो बार सत्र के अंत में जून एवं दिसंबर में आयोजित की जाती है परीक्षा। सत्रीय कार्य एवं परीक्षाएं अनिवार्य हैं। मूल्यांकन के उद्देश्य से दोनों प्रकार के आंकलनों के लिए आनुपातिक अंक निर्धारित किए जाते हैं। असाइनमेंट में एक एवरेज के अकॉर्डिंग मार्क्स दिए जाते हैं। ठीक है, प्रथम प्रयास में यानी फर्स्ट स्टेप में इसमें क्या है, अधिकतम अंक पाने वाले विद्यार्थियों को विश्वविद्यालय के वार्षिक दीक्षांत समारोह में स्वर्ण पदक पदक प्रदान किए जाते हैं। यूनिवर्सिटी में जिसने टॉप किया है एक सेशन में, तो उसको स्वर्ण पदक प्रदान किया जाता है। ये मैंने आपको बता दिया था। दूर शिक्षा के क्षेत्र में ये विश्वविद्यालय अग्रणी है, सबसे नंबर वन है। ठीक है, डिस्टेंस एजुकेशन के क्षेत्र में ये विश्वविद्यालय इग्नू जो है सबसे नंबर वन पर है। इसको कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग अंतर्राष्ट्रीय सरकारी संगठन के द्वारा दूरस्थ शिक्षा में सर्वोत्तम केंद्र का सम्मान प्राप्त हो चुका है। ठीक है छात्रों, छात्र उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अपने देश के अतिरिक्त विकासशील देशों, जैसे मैं बता रहा था ना अदर स्टेटों में इसका रीजनल ऑफिस है, वहाँ के स्टूडेंट्स हैं, तो अदर जो स्टेट, सॉरी अदर स्टेट नहीं, अदर कंट्रीज, खाड़ी देशों में, अफ्रीका, दक्षिणी पूर्वी एशिया आदि में इस क्षेत्र में सहायता प्रदान ये कर रहा है। ठीक है, ये आज का टॉपिक हो गया, इम्पोर्टेंट टॉपिक है इग्नू। हालांकि इसके बारे में नेट पे बहुत कुछ मिल जाएगा आपको। ठीक है छात्रों, thank you.